तो यार dc movies के newest member Blue Beetle versus M C U legend Iron Man के बीच showdown काफी टाइम से मैं करना चाह रहा था, बट अब जाके सही टाइम आया क्योंकि blue beetle के बारे में सबको थोड़ा आइडिया लग गया ट्रेलर की वजह से। अब blue beetle versus ironman करने का रीजन है इनके बीच की सिमिलरिटीज, जैसे पावरफुल बॉडी सूट, मनचाहे वेपन्स क्रिएट करना और हेल्प करने के लिए ए आई असिस्टेंट्स। तो एक तरफ ironman सूट में जीनियस और बिलेनियर टोनी स्टार्क, तो उसके सामने है मैजिकल एलियन टेक्नोलॉजी से पावर्ड स्कैरब वाले आर्मर में blue beetle. अब तुम में से बहुत लोगों को लग रहा होगा कि मैं ironman फैन हूँ तो कुछ ना कुछ करके ironman को विनर बना ही दूंगा, तो ये जानने के लिए तो पूरा वीडियो देखना पड़ेगा क्योंकि हो सकता है ऐसा ना हो, बट रिजल्ट चाहे कुछ भी हो, कंपैरिजन डिटेल्ड होगा और blue beetle की कुछ अजीबोगरीब पावर्स के बारे में भी बताऊंगा तुमको। तो इसी बात पर शुरुआत भी blue beetle से ही करते हैं। अब blue beetle comics के बिल्कुल शुरुआती जमाने के सुपर हीरोज में से एक रहा है। ईयर नाइनटीन थर्टी नाइन में ओरिजिनल blue beetle को डैन गैरेट नाम से फॉक्स comics के अंडर क्रिएट किया गया, तभी dc comics में नहीं था। फिर नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में टेड कॉर्ड को blue beetle का टाइटल मिला और उसके बाद दो हज़ार छह में ये मूवी वाले blue beetle की एंट्री हुई comics में हाइमी रियस के नाम से। ये बंदा blue beetle तब बना जब इसको एक स्कैरब मिलता है जिसके बारे में इसको कुछ पता तो था नहीं, बट देखने में मस्त लग रहा था। तो भाई साहब इसको घर ले आए और खेलने कूदने के बाद जब हाइमी सो गया तो ये स्कैरब उसके स्पाइन से फ्यूज हो गया, जिसका आइडिया आपको ट्रेलर वाले सीन से लग जाएगा। अब हाइमी और स्कैरब की इस जुगलबंदी से ही वो blue beetle बन गया। मतलब ये स्कैरब अपनी विल से एक फुल बॉडी सूट समन कर सकता है हाइमी की बॉडी के ऊपर, जो उसकी स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी को काफी ज्यादा इंक्रीज कर देता है। और ये सूट अलग अलग वेपनरी जैसे एनर्जी कैनन्स, प्लेट्स और शील्ड्स में भी ट्रांसफॉर्म हो सकता है। एनर्जी विंग्स भी क्रिएट कर सकता है जिससे blue beetle उड़ सकता है। साथ में ये आर्मर ऐसे वाइब्रेशंस जनरेट कर सकता है जो मैजिकल अटैक्स को भी न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। और ये सारी पावर्स उसे dc के मोस्ट पावरफुल टीनेज हीरोज में से एक बनाती है। ये स्कैरब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरह हाइमे को गाइड भी करता है और अगर ये हाइमे यानी कि blue beetle से अग्री नहीं करता है तो सूट को टेक ओवर भी कर लेता है। इसमें इन्फिल्ट्रेटर मोड भी है जो एंड गेम मूवी में spiderman के इंस्टेंट किल मोड जैसा है। तो ये तो अभी मैंने ऊपर ऊपर से आइडिया दे दिया blue beetle की पावर्स का। अब blue beetle की अजीबोगरीब पावर्स के भारी भरकम एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो एक बार blue beetle प्लेनेट की ऑर्बिट से डायरेक्ट जमीन पर आकर गिरा था, बट कोई फर्क नहीं पड़ा। स्पीड तो इतनी तेज है कि एक बार ये अपने एनिमीज को एक साथ तीन तीन जगहों पर दिख रहा था। और blue beetle का सूट इतना क्रेजी लेवल रिसोर्सफुल है कि ये सूट न्यूक्लियर अटैक्स भी कर सकता है और अपने ऊपर हुए न्यूक्लियर अटैक्स को नॉर्मली झेल भी सकता है। यही नहीं, अगर एनिमीज स्टेल्थ मोड या फिर इनविजिबल होकर अटैक करते हैं तो blue beetle उनको भी ठिकाने लगा सकता है। अब ये सब अगर नॉर्मल लग रहा है तो ये वाली एबिलिटी तो होश उड़ा देगी। उसके सूट के डिफरेंट अटैक ऑप्शंस में से लार्ज हेड्रॉन एक्सेलरेटर और स्ट्रॉन्ग फोर्स डिस्ट्रप्टर लॉन्च करना प्लस इम्प्लीकेट ऑर्डर के एनहाइलेशन फील्ड जनरेट करना है, जो कि यूनिवर्स की रियलिटी के फैब्रिक को ही ब्रेक कर सकता है। एक बार एक planet destroying weapon the world ripper की पूरी एनर्जी को ही एब्जॉर्ब कर चुका है blue beetle. और सबसे बेस्ट चीज इस सुपर हीरो की ये है कि अगर किसी तरह से भी हाइमी बेहोश हो जाए तो भी स्कैरब blue beetle सूट को मैनेज कर सकता है, फाइट तक कर सकता है। अब blue beetle की पावर्स में स्कैरब का बहुत ज्यादा योगदान है, पर यह स्कैरब है क्या चीज? तो ये स्कैरब एक पावरफुल एलियन सिविलाइजेशन रीच का क्रिएट किया हुआ मास डिस्ट्रक्शन लिविंग वेपन है, जिसके थ्रू रीच वाले प्लैनेट्स को टेक ओवर करते हैं। ये स्कैरब सोल्जर्स की तरह होते हैं जो रीच के हाइव माइंड से कनेक्टेड होते हैं। और blue beetle के पास जो स्कैरब है उसका नाम है खाजी दा, जो अर्थ पर काफी सेंचुरीज से था। blue beetle से कनेक्ट होने के बाद इसके इविल प्लान्स में थोड़ा बहुत चेंज आया है और हाइमेरियस इसको यूज करके dc की दुनिया में अच्छा खासा सुपर हीरो बन गया है। अब ये पूरी blue beetle कथा सुनाने के बाद असली सवाल पर आते हैं कि क्या ये नीले रंग का कीड़ा लौह पुरुष जैसे इरादों वाले टोनी स्टार्क को फाइट में हरा सकता है। अब mcu की बात करें तो टोनी स्टार्क ने एक एक करके इंप्रूव करते करते टोटल मार्क पचासी तक आर्मर बना डाले। थ्योरीज के हिसाब से तो पचासी से और भी कई ज्यादा हैं, बट मार्क पचासी तक टोनी ने नैनो टेक्नोलॉजी से सूट को क्रिएट कर लिया था, जिससे आर्मर इजी टू कैरी हो गया था। मन चाहे वेपन्स क्रिएट कर सकता था, शील्ड थी, इन्फिनिटी स्टोन्स जैसी यूनिवर्सल लेवल पावरफुल ऑब्जेक्ट्स को भी मार्क पचासी मैनेज कर सकता था। और टोनी के पास खुद की डेवलप की हुई कई सारी ए आई असिस्टेंट्स भी रही हैं। और यही नहीं, भाई साहब ने अकेले ही बैठ के avengers के टाइम ट्रेवल वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर डाला था। अब movies से बढ़कर टोनी स्टार्क ने marvel comics में और भी बड़े कारनामे किए हैं। हर सिचुएशन, हर एनिमी के लिए एक अलग और एक पर्टिकुलर सूट बनाया गया है। चाहे हल्क बस्टर हो, फीनिक्स फोर्स को मारने की कोशिश के लिए फीनिक्स किलर आर्मर हो, thor बस्टर आर्मर हो, या चाहे अल्टरनेट यूनिवर्स की what if story में सॉर्सरर सुप्रीम आर्मर क्रिएट करना हो। टोनी स्टार्क ने हमेशा प्रूव किया है कि जैसे ही उसको कोई एनिमी या थ्रेट आइडेंटिफाई होता है, अपना अरबपति टोनी स्टार्क उसके नाम का एक आर्मर बना डालता है। लेकिन यह एक बहुत माइन्यूट डिटेल है जो पूरे showdown में ट्विस्ट ला देती है, और वो ये है कि टोनी को जब पता चलता है कि उसकी लड़ाई किससे होने वाली है, तब वो उसके इंतजाम वाला आर्मर बनाता था। लेकिन अगर ironman और blue beetle की फाइट रैंडमली हो रही है बिना किसी प्रिपरेशन के, जहां दोनों को एक दूसरे के बारे में नॉलेज ना हो, तो ऐसे में टोनी के पास उसका स्टैंडर्ड आर्मर है, पॉसिबली मार्क पचासी, बट साथ में उसका सालों का एक्सपीरियंस और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटेलिजेंस है। लेकिन सामने blue beetle के पास स्कैरब के प्लैनेट डिस्ट्रॉइंग लेवल पावर्स हैं, और सच बताऊं तो जो पावर्स blue beetle की अभी तक मैंने बताई हैं उनके हिसाब से blue beetle शुरुआत में टोनी स्टार्क पर भारी पड़ सकता है। अच्छे खासे चांसेस हैं, क्योंकि blue beetle के स्कैरब का भी अर्थ पर एक्सपीरियंस कई सेंचुरीज का है। इसकी टेक्नोलॉजी को जिस सिविलाइजेशन ने डिजाइन किया था वो इसके दम पर प्लैनेट्स टेक ओवर करते हुए आए हैं। हाँ, बात अगर हाइमी रियस की करें तो वो एक टीनेजर है जो इस सूट के अंदर है, इसीलिए blue beetle ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं लगता है हम लोगों को। बट जब भी सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल होती है तो स्कैरब सूट का कंट्रोल अपने अंडर ले लेता है, जो कि काफ़ी डेडली हो जाता है। तो इतना आसान नहीं होगा टोनी स्टार्क के लिए यहाँ पर जीतना, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि blue beetle के लिए यहाँ पर ईजी होगा। टोनी की इंटेलिजेंस उसके हर अटैक की रेंज और इंटेंसिटी को बढ़ा देती है, बट फिर भी मेरा ये मानना है कि without preparation Blue Beetle problem create कर सकता है टोनी के लिए। बट हमेशा की तरह दूसरी कंडीशन आती है विद प्रेप की, जहां टोनी स्टार्क और ब्रूस वेन जैसे सुपर हीरोज की सुप्रीमेसी है। टोनी को टाइम मिलने पर उसने हर किसी के लिए आर्मर बना डाला है, और फिर blue beetle पावरफुल है, लेकिन इतना भी पावरफुल नहीं कि वो इनविंसिबल हो चुका है। dc comics में ही कई बार बहुत बुरी तरह पिटाई हुई है उसकी, तो प्रिपरेशन के साथ ironman क्लियरली विनर होगा।
अब showdown कंपैरिजन इतना कॉम्प्लेक्स टॉपिक होता है जिसको एक वीडियो में पूरा कवर करना इम्पॉसिबल है, तो इस डिस्कशन को कमेंट्स में तुम लोग आगे कंटिन्यू करो और तुम्हारे अकॉर्डिंग जो विनर होना चाहिए वो भी बताओ। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर डालो और और भी ऐसे सुपर हीरो रिलेटेड वीडियोस के लिए इस नीले बर्फीले चैनल को Subscribe कर डालो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहो BlueIceBear.